कि नमश्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने चनल शेयरबाद में आपको बात करेंगे ड्रीम फोक्स सर्विसेश की बिल्कुल क्या बेहतरी इसने डेवियू किया है कर जब बरदस इतने बंपर रिटन दिखाए है और अब सबसे बड़ी समस्या यह है कि कल लाश में हाल कि दोभ़ं जानेंगे कि अंत में चार्ट फे थोड़ा साम लोग करेंगे हाला कि चार्ट भी बना यह फैंतां पर चार्ट है अंगे और का किया क्या करने चाहिए उस safer से से पैसे रोपने चाहिए आप प्रॉफिट बुक करके निकल लेने चाहिए उससे पहले जो बड़ी नियूज है आप इसको एक बार चर्चा कर लेते हैं कि कि दी शेर वर बॉट बॉट एट एन एवरेज प्राइज प्राइज ऑफ चारसो इखतर देशमलों एक्यावान लुपए पर ठीके चारसो इकतर लगए तो मतलब इक्या बताता है कि अगर यह आज यह थोड़ा नीचे गरता है तो आपको इसमें बाइंग ऑपर्चुनिटी देखने को मिल सकती है ठीक है अच्छा आप इससे पहले मैंने वीडियो बनाया है फ्यूचर डिटेल पर आपने देखा तो जाके देख सकते हैं उसके अलावा मैंने बहुत सारे वीडियो बनाएं आप जैसे ही वीवर्स की रिक्वेस्ट पर अगर नहीं देखा है तो आप आप देखें एक्सपर्ट क्या कह रहा है ठीक है पहले थोड़ा सा कामकार देख जाते हैं इसका क्या हलका एरपोर्ड लाउंज सेवाए महिया कराने वाली दिगज कंपनी ड्रीम फॉक्स सविस्टेस के शेर कि आग घरेलू मार्केट में शांदार लिस्टिंग हुई ठीक जिसके चलते इसके आई-पी ओंको निवेशकों का शांदार रिस्वांस मिला शांदार लिस्टिंग के बाद आप निवेशकों के सामने उल्जहन है कि इसे निवेश बनाया रखे हैं मुनासबा करके निकल लें इसे लेकर मार्केट एक्सपर्ट में भी मिली जुली प्रक हो रहा है ठीक है यानि कि इससे अधिक तेजी की गुंजाइश नहीं है ऐसे में उन्होंने निवेशकों को प्रॉफिट बुक करने की सलाधी है ठीक है यह तो हो गई इनकी सलाई इंजल वन की आप देखिए स्वस्तिक इन्वेश्मेंट इन्वेश्मार्ट के रिसर्च है जो है संतोश मीना जी के मुताबिक अगले दो दश्कों में भारती एवियेशन इंडिस्ट्री में तेज रुजहान दिख सकता है मिडिल क्लास की बढ़ती आये कारोवारी सफर में तेजी हवाई अत्रा की खटती लागत टीर टू और त्री शहरों में बढ़ते सफर से इस इंडिस्ट्री कुछ सपोर्ट मिलेगा बिल्कुल तो यहां पर एक तरह से यह कह रहा है कि हावई इसको लॉंग टर्म के लिए एक प्रॉफिटेबल हो सकता है मामला बात करने इसके प्रोफिशियंट इक्विटीज के दरर जो डिरेक्टर है मनोज ड़ लॉव्या जी के मुटाबि जिंवेश्च जो है कुछ मुनाफ़ा गुक रेलें का पर लेकिनths लागा पर लास पर एक साल के लिए 700 रुपए टार्गेट पाइट रखना चाहीं तो यहां पर इन्होंने भी यह सारी चीज बताई हैं बड़ी चीज यहां पर बोली है अच्छा मुनाफ़ा वसूली के बाद बावजूद प्रॉफिट में हैं आई प्यों यहां पर उपर से आपको सब्सक्राइब के बाव पर बंद हुए है 432 पर और 471 आपने पहली स्लाइड देखी होगी तो 471 पर जो स्मॉल के फड़ने मिरे सेट का उसने इसको लिया है स्मॉल मिट में जून तिमाही में च्छाग होने से अधिक बढ़ गया रिवेन्यू ठीक है इसको आप पॉस्ट करके पड़ सकते हैं हलाकि मैं भी आगे आपको चार्ट के तुरू बताऊंगा तो उससे आपको सारी चीजे क्लियर होंगी इसके कामकाच की बात यह देखिए 24 अपरेल 2008 में इंकॉर्परेट हुई है और इसके कामकाच के बारे में आपने पीछे देखी लिया है कि एरपो काटर रोलिंग 67% है डेट्स देख रहे हैं आप तो बिलकुल ना के बराबर है बहुत कमने डेट्ट इकुटी 0.1% है ठीक है आगे मरते हैं अगर इसके क्वाटर ली रिजर्ट की बात करेंगे तो देखिए उन दुझारवाइस में 160 की सेल आई है उससे पहले 99 उसे पहले काटर है ठीक है तो मतलब इन्होंने काटर और काटर और यहां पर है अपर यहां पर तेरह तो यहां पर आपको एक अप्ट्रेंड देखने को मिला बढ़िया है यहां पर बात करेंगे सारी वेल्यू करोन में सेल्स देखेंगे तो यहां पर जानते हैं सबस्यादा प्रभावी तो अविएशन सेक्टर ही हुआ था फ्रेंट फ्रॉस में यहां नौपर समय थीख है तो यहां फंदरा है बथिस क्रोड यहां पर एक रोड माइनस का शुला कर लग तो बहुत जब्स जेंब देखने को यहां पर मिला है पिछले साल से पर आपने चार्ड कि अगर बात करेंगे तो यहां पर अच्छा कासा यहां पर उपर फिर उसके बाद दीरे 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 आपको नीचे जाता हुआ दिखा है तो आज इसमें आपको हलचल देखने के मिल सकती क्योंकि जो शेयर पर शेयर होएं उसकी न्यूज आई है कल शाम बात करेंगे अगर इसके डिलिवरी की तो यहां पर 91 लाक डिलीवरी यहां पर बात करेंगा इसके तो यहाँ पर देख रहा है अब यहाँ पर इतना ज्यादा भी कुछ जाना नहीं जा सकता है यहाँ पर आप देख रहा है कि उपर से खुलते ही रावाट होट इसके बाद लगा था और यह 15 मिट के खेंडल है ठीक है तो यहाँ से आपको अभी हलकी सी कमजूरी देखने को मिल लिए 15 मिट के खेंडल के हिसाब से मतलब शॉर्ट टम में ठीक है और देखिए आपने खु अब पर्सक्राइब करें अब पूछिए उसके बाद ही आप इनवेश्मेंट करिए ठीक है वीडियो अच्छा लगए तो प्लीज वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया अगर यह चैनल को सब्सक्राइब करके बेला इक ज़रूर लबा दिया करिए दन्यवाद